इस हफ्ते काफ़ी बड़ी बड़ी मूवीज रिलीज हुई हैं सिनेमाघरों में, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसको भर भर के स्क्रीन्स मिले हैं और वो है स्त्री टू। इसका इतना ज़्यादा क्रेज था कि डिस्ट्रीब्यूटर्स ने इसको ज़्यादा प्रेफरेंस देना सही समझा, जो कि बॉक्स ऑफिस के लिए बिल्कुल सही भी है। स्त्री टू ने अकेले ही 76 करोड़ की ओपनिंग ले ली है, इंक्लूडिंग पेड प्रीव्यूज। इसके अलावा वेदा, खेल खेल में और डबल स्मार्ट को भी हिंदी में रिलीज कराया गया है और इनको रेस्पॉन्स बहुत ही कम मिल रहा है क्योंकि मूवी गोयर्स को स्त्री टू ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है। डबल स्मार्ट तो देखो बिल्कुल भी नहीं चलेगी हिंदी डब्ड वर्जन में, क्योंकि जो उसके शोज हैं वो पहले से ही कम है। बाकी दो फिल्में अपना अपना देख लेंगी। अक्षय कुमार का वैसे ही लक खराब चल रहा है तो वो खेल खेल में भी यार पीटी जाएगी और स्त्री टू तो ऑलरेडी हिट हो चुकी है, इसने तो भाई हिस्ट्री क्रिएट कर दी है, क्योंकि इसमें इतने ज़्यादा बड़े बड़े एक्टर्स भी नहीं है कि पहले दिन में ही इतनी बड़ी ओपनिंग लग जाए। एक और फिल्म थी जो पंद्रह अगस्त को हिंदी में रिलीज होने वाली थी, लेकिन इतनी भीड़ देखकर प्रोड्यूसर्स ने फिल्म को रिलीज ही नहीं किया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Thangalaan फिल्म के बारे में, जिसको हाईली पॉजिटिव रिव्यूज मिल रहे हैं तमिलनाडु में। प्रोड्यूसर के डिसीजन ने हिंदी ऑडियंस को जरूर नाराज किया होगा, पर प्रोड्यूसर ने 15 अगस्त को इस फिल्म को ना रिलीज करके सबसे बढ़िया डिसीजन लिया है। और Thangalaan को हिंदी में अगर 15 अगस्त को रिलीज कराया जाता तो इस फिल्म को शोज ही नहीं मिल पाते और ये फिल्म कब आई कब चली जाती किसी को भी पता नहीं चलता। तो मेकर्स ने दो हफ्ते बाद रिलीज का प्लान करने का सोचा और फाइनली अब उन्होंने इसकी रिलीज डेट भी अनाउंस कर दी है। इस फिल्म को नॉर्थ इंडिया में 30 अगस्त को रिलीज करवाया जाएगा और हाँ, नॉर्थ इंडिया में इसका तमिल वर्जन तक रिलीज नहीं करवाया गया तो उसको भी 30 अगस्त को ही रिलीज करवाया जाएगा। तब तक शोज मिलने के आसार बढ़ जाएंगे। ऊपर से फिल्म को बहुत ही ज्यादा प्यार मिल रहा है तमिलनाडु में, तो शायद हिंदी ऑडियंस का अब Thangalaan की तरफ थोड़ा सा ज्यादा ध्यान जाएगा। और ऊपर से ये फिल्म बेस्ड है ट्रू स्टोरी से। जी हाँ, ये फिल्म सच्ची घटनाओं पर आधारित है। ये फिल्म है असली केजीएफ, क्योंकि कर्नाटका में कोलार फील्ड थे और वहां पर ये लोग काम करते थे और ये लोग अपने हाथों से मिट्टी को खुरेद के सोना निकालते थे। काफी लोगों का यही कहना होगा कि भाई केजीएफ को कॉपी करने की कोशिश की गई है, पर भाई केजीएफ एक फिक्शनल स्टोरी थी, लेकिन जो Thangalaan है, Thangalaan बेस्ड है ट्रू स्टोरी पर। फिल्म के वीएफएक्स में थोड़ी कमी जरूर होगी, पर फिल्म का जो कंटेंट है वो काफी रिच है। खैर, मैंने मूवी देखी तो नहीं है, पर सुनने में तो भाई यही आ रहा है। Chiyaan Vikram की फिल्में मुझे हमेशा से ही एक्साइट करती हैं। रीजन है उनकी स्क्रिप्ट्स, अपरिचित, आई, इरुमुगन, महान और अब Thangalaan. बड़े पर्दे पर इनकी मूवीज देखना तो एक तरह से सपना ही है। उम्मीद है कि 30 अगस्त को वो भी फुलफिल हो ही जाएगा। अगर मैं बात करूं हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में, तो जो ट्रेलर है उसमें हम सभी को संकेत म्हात्रे की वॉइस ओवर सुनने के लिए मिली थी Chiyaan Vikram पर, लेकिन ज़्यादातर लोगों का यही मानना है कि Chiyaan Vikram को खुद ही वॉइस ओवर देनी चाहिए थी या फिर डबिंग आर्टिस्ट कोई और होना चाहिए था। मेरा भी यही मानना है कि संकेत म्हात्रे सर की वॉइस ओवर इतनी नहीं जच रही है इस कैरेक्टर पर। उन्होंने अपना बेस्ट देने की ज़रूर कोशिश की है, पर हमारे पास ऐसे डबिंग आर्टिस्ट हैं जैसे कि समय राज ठक्कर या फिर राजेश खट्टर या फिर Chiyaan Vikram खुद भी डब कर सकते थे। अब तो खैर मूवी में ही पता चलेगा कि किसने डब किया होगा। उम्मीद है कि फिल्म की डबिंग अच्छी ही होगी। तो आप लोग भी इस फिल्म को हिंदी वर्जन में ज़रूर सपोर्ट करना। तो 30 अगस्त से ये फिल्म हिंदी डब्ड वर्जन में रिलीज हो रही है। होप सो कि आप सभी को मेरे आज का वीडियो पसंद आया होगा।
अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना कि आप सभी को Thangalaan के हिंदी डब्ड वर्जन का कितना इंतजार था। और Filmy Dose को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही में Twitter और Instagram को भी फॉलो कर लेना। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.